life का एम क्या है, life का पर्पस क्या है, life का मीनिंग क्या है। हम पूछते हैं नहीं, सब लोग जो लोग थोड़े थोड़े से गधे टाइप के लोग नहीं होते, वो पूछते हैं मेरे जीवन का मीनिंग क्या है, क्यों जीवन मिला है, करना क्या है। बाकी 99% लोग तो गधों की तरह बस आहार, निद्रा, भय, मैथुन, खाना पीना, जॉब, बच्चे पैदा कर दो, मर जाओ। सो, कई फिलोसोफर्स, सिद्धांतवादी लोग, योगी, ज्ञानी, ये लोग ये क्वेश्चंस पूछते हैं और इसका आंसर ढूंढने की कोशिश करते हैं। बचपन में हर एक के मन में क्वेश्चन आता है कि आकाश क्या है, तारे क्या है, जीवन क्या है, मगर वो धीरे-धीरे समाज के आइडियाओं से ढक जाता है। मगर हमारे अंदर एक क्वेश्चन है। सो इसका आंसर क्या है, जीवन का लक्ष्य क्या है? सो, जीवन का लक्ष्य क्या है? <coughs> आ, शुरुआत में यहाँ से यहीं से करूँगा और अंत भी यहीं करूँगा। jivagoswami ने किताब लिखी प्रीति सन्दर्भ, और प्रीति सन्दर्भ आ, सारे संदर्भों में से, छह संदर्भों में से आखिरी संदर्भ है। और उसमें jivagoswami ने पहले अनुच्छेद, पहले पैराग्राफ में ये एक लाइन लिखी है। शुरुआत यहाँ से कर रहे हैं किताब, कि जीवन का लक्ष्य क्या है। सो वो लिख रहे हैं यहाँ पर जीवन का लक्ष्य क्या है। पुरुष प्रयोजनम तावत सुख प्राप्ति दुख निवृत्ति। ये पुरुष प्रयोजनम, सारे पुरुषों, पुरुषों मतलब स्त्री पुरुष दोनों, प्रयोजनम, प्रयोजनम मतलब goal, एम, लक्ष्य। क्या चाहते हैं सब लोग? दो चीजें चाहते हैं, सुख प्राप्ति और दुख निवृत्ति। हम सब सुख चाहते हैं और दूसरी चीज़ क्या चाहते हैं कि हमें दुख ना हो। ये तो क्लियर है नहीं इसमें। तो इसमें कोई क्रिश्चियनिटी, हिंदू, इस्लाम या योग ज्ञान कोई कोई कुछ नहीं है। ये तो जनरल सिद्धांत है। हर मनुष्य, चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे कोई भी हो, सब यही चाहते हैं, चाहे चाहे बुद्धिमान हो चाहे मूर्ख हो, सब यही चाहते हैं कि सुख मिले और दुख हटे। सिंपल है। जानवर भी यही चाहता है नहीं, जानवर भी यही चाहता है कि इस समय सुख मिले और दुख हटे। ये आत्मा की ज़रूरत है, ये आत्मा ये चाहती है, हम सब चाहते हैं एज अ लिविंग बीइंग। हम जीवित हैं और ये पत्थर जड़ है। हर जीवित व्यक्ति जीवित चीज़ें चाहती है, चाहे वो बैक्टीरिया क्यों ना हो।
चाहे वो थोड़ा सा कीड़ा क्यों ना हो, सुख चाहेगा और दुख हटाना चाहेगा, यही है ना, सुख प्राप्ति दुख निवृत्ति। अब जानवर समाज में तो वो लोग तो चलो सुख और पाने के लिए और दुख हटाने के लिए अपना, उनके पास कोई आइडिया नहीं है, वो तो दुख आएगा भाग जाएंगे, कुछ खाना आएगा सुख मिलेगा तो खा लेंगे, बस इतना ही है उनका। मनुष्य समाज में सुख प्राप्ति के लिए और दुख हटाने के लिए चार तरीके हैं। चार तरीके मनुष्यों ने, शास्त्र चार तरीके बता रहे हैं कि इन चार तरीकों से आप सुख ले सकते हो, दुख हटा सकते हो। और उन चार तरीकों को बोलते हैं पुरुषार्थ। बस ये है। चार तरीके क्या हैं? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। इसको बोलते हैं पुरुषार्थ चट, चट कैसे मैं बोल गया, purushartha chatushtaya, चतुष्टय, हाँ चतुष्टय, चार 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 चीजें हैं। तो, तो, तो कुछ लोग सोचते हैं भी सुख मिलेगा दुख हटेगा, कैसे? धर्म पालन करके। कुछ लोगों का आइडिया है सुख मिलेगा दुख हटेगा कैसे? अर्थ, अर्थ मतलब पैसे कमा कर और कैरियर बना के सक्सेस पाकर। कुछ लोग सोचते हैं कि अपनी इच्छाएं पूरी करो बस, उससे सुख मिलेगा दुख हट जाएगा। और बहुत कम लोग सोचते हैं मोक्ष, मोक्ष प्राप्त करो इस संसार से, उससे हमेशा के लिए सुख मिल जाएगा और हमेशा के लिए दुख हट जाएगा। तो अलग-अलग लोगों के अलग-अलग आइडियाज़ हैं। इस तरह से चार लक्ष्य, चार गोल्स हो गए। इसको कहते हैं पुरुषार्थ। पुरुषार्थ शब्द का मतलब क्या होता है? पुरुष मतलब होता है व्यक्ति, अर्थ मतलब होता है जिसके लिए हम काम कर रहे हैं, जिस चीज़ के लिए काम किया जाता है उसको बोलते हैं पुरुषार्थ। इसलिए पुरुषार्थ का मतलब एक तो हो गया लक्ष्य। संस्कृत डिक्शनरी उठाओगे पुरुषार्थ के दो मतलब बताएंगे, या तो लक्ष्य या प्रयास। उस लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास। अर्थ मतलब होता है वैल्यू। अर्थ का एक, अर्थ का एक मतलब हो गया लक्ष्य, पुरुष का लक्ष्य। अर्थ का दूसरा मतलब हो गया जिसके लिए, जिसके पीछे आप पड़े हो, जिसके लिए प्रयास कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो। तो, तो <laughs> लोगों का प्रयास किस चीज़ के लिए, एग्जर्शन, मेहनत कहाँ लगा रहा है वो? भाई अभी आप भी इस संसार में आप देखो कि कुछ लोग धार्मिक भी होते हैं, पैसे भी होते हैं और इच्छाएं भी पूरी करते हैं, मगर एक जगह वो पूरा फोकस करते हैं नहीं।
होता तो सबके पास सब कुछ ही है, मोक्ष को छोड़ के, उसके तो माइंड में कॉन्सेप्ट नहीं होता। तो मगर कुछ लोग इच्छाओं के पीछे पड़े होते हैं, कुछ लोग पैसे के पीछे पड़े होते हैं केवल, कुछ लोग अच्छाई करने के पीछे, समाज सेवा और इसके पीछे पड़े होते हैं, नहीं। तो इसलिए पुरुषार्थ का मतलब है किस तरह आप, किस तरफ आप एनर्जी एनर्जी लगा रहे हो, ये दूसरा मतलब है। क्योंकि क्योंकि समाज में आपको ऐसा नहीं दिखाई देगा कि कि ये आदमी बस इच्छाओं के पीछे पड़ा हुआ है, पैसे नहीं कमा रहा, ऐसा थोड़े ना होता है। ये आदमी सिर्फ पैसे कमा रहा है, अर्थ के पीछे है और सक्सेस के पीछे और इच्छाएं पूरी नहीं कर रहा है, ऐसा नहीं होता। ये आदमी केवल अच्छा है, पैसे नहीं कमा रहा, इच्छाएं पूरी नहीं कर रहा, सब मिक्स्ड होता है, नहीं मिक्स्ड होता है। इसलिए अगर आप कहो पुरुषार्थ का, अगर आप ये मतलब निकालो पहला कि पुरुषार्थ मतलब जीवन का लक्ष्य क्या है, और इसके हिसाब से हम चार चार तरह के लोग बनाएंगे, ये डेफिनेशन कंप्लीट नहीं है। क्योंकि जब आप लोगों को देखोगे देखोगे तो ये तीनों चीज़ें हर एक के पास होंगी। चौथी मोक्ष तो चलो पीछे नहीं लोग होते, हर एक के पास होते हो, तो कैसे डिसाइड करेंगे? मान लीजिए आपने कोई किसी व्यक्ति से मिले, आप पूछो भाई इसका पुरुषार्थ क्या है, बोले इसके पास अच्छाई भी है, पैसे भी है, इच्छा भी पूरी कर रहा है, तो क्या बोलोगे पुरुषार्थ? इसलिए पुरुषार्थ शब्द का दूसरा मतलब दिया विद्वानों ने उपनिषदों में, पुरुषार्थ का मतलब जिसके पीछे आप पूरी एनर्जी लगा रहे हो, समझ गए? इसलिए दो मतलब आए हैं। अर्थ मतलब एनर्जी, प्रयास, एक्सर्शन, तो वो उसको कहते हैं पुरुषार्थ। इसलिए दो मतलब आए हैं पुरुषार्थ के। कुछ हमारे शास्त्र में पर्यायवाची शब्द भी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल पुरुषायन, पुरुषायन शब्द पर्यायवाची भी है। पुरुषायन तो ये पर्यायवाची क्यों बनाया उन्होंने विद्वानों ने, एक शब्द काफी नहीं था, है बनाया, क्योंकि पुरुष मतलब व्यक्ति, आयन मतलब जहां जाके वो shelter लेता है, आश्रय लेता है, आयन मतलब आश्रय। नारायण, नारायण मतलब नार मतलब पानी, अयन मतलब आश्रय, जो पानी में आश्रय लेता है वो नारायण है। हमें पता है नारायण आदि शेष पे क्षीर सागर पे लेटते हैं विष्णु। सो इसलिए है पुरुषायन, जहां पे मन आश्रय लेता है वो पुरुषायन है। ये तीसरा ये एक मतलब है पुरुषार्थ का, एक पर्यायवाची है। मतलब कहने का मतलब है जहां मन जाके संतुष्टि मिलती है उसको पुरुषायन कहते हैं। जिस चीज को प्राप्त करके संतुष्टि मिलती है उसको पुरुषायन कहते हैं। सो, तो तो ये भी एक मतलब है, नहीं? तो आप व्यक्ति को देखोगे पैसे भी कमा रहा है, इच्छाएं भी पूरी करना है, अच्छा भी है, मगर अब उससे मगर अब उससे पूछो, इंटरव्यू लो, अरे अच्छा, तो, तो हमने पुरुषार्थ का दूसरा मतलब क्या बताया था? जहाँ आप सारी एनर्जी लग रही है वो भी आप पता नहीं लगा पाओगे मिलके, है नहीं? उसके बाद रहना पड़ेगा तब पता लगेगा कहाँ पे एनर्जी लगा रहा है। मगर आप उससे क्वेश्चन पूछ सकते हो कि भाई आपको मैक्सिमम संतुष्टि किसमें मिलती है, पैसे कमाने में, इच्छाएं पूरी करने में या अच्छाई में? जो उसका आंसर होगा वही उसका पुरुषार्थ है। इसलिए दूसरा शब्द विद्वानों ने बनाया पुरुष आयन। समझ गए? क्लियर है? तो इसलिए अलग अलग पर्यायवाची हैं। एक और पर्यायवाची है पुरुषार्थ का, उसको बोलते हैं पुरुषाकार। पुरुष आकार नहीं, पुरुषाकार, पुरुष कर, पुरुष कर। जो व्यक्ति जो कर रहा है उसको बोलते हैं पुराश, पुरुषाकर। तो ये सारे पर्यायवाची हैं पुरुषार्थ के। आ, जिसमें सबसे ज़्यादा टाइम डिवोट कर रहा है वो वो पुरुषाकर है, तो वही उसका पुरुषार्थ हो गया। तो इस तरह से हम पहचान सकते हैं सोसाइटी में व्यक्ति का पुरुषार्थ कहाँ जा रहा है, क्या उसके जीवन का लक्ष्य है। समझ गए? सो, <clears throat> मगर मगर कभी कभी आप सिर्फ व्यक्ति को, कभी कभी व्यक्ति को देखते ही बता सकते हो कि उसका पुरुषार्थ क्या है। जैसे छोटे बच्चे हैं, उनका पुरुषार्थ क्या है? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष क्या है? काम, इच्छाएं पूरी करना, बस यही है। छोटे बच्चे नहीं, यही है ना, इच्छाएं पूरी करनी है बस। धर्म तो है ही नहीं, अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है, पैसे पता ही नहीं, मोक्ष आइडिया ही नहीं है। तो कभी-कभी आप क्लियरली डिफाइन कर सकते हो कि इसका पुरुषार्थ क्या है, देख के ही, देख के बता सकते हो, है नहीं? इसीलिए, इसीलिए पर्यायवाची है पुरुषाकर। वो क्या कर रहा है देख के बता सकते हो आप, इसलिए पुरुषाकर शब्द बनाया है। तो बच्चे को देख के बता सकते हो क्या कर रहा है, हम खेलते रहे, इच्छाएं पूरी कर रहे हैं, ठीक है, पुरुषार्थ। तो बूढ़ों का पुरुषार्थ क्या है? बूढ़ों का पुरुषार्थ क्या है?
धर्म अर्थ
आजकल के बूढ़ों का पुरुषार्थ तो काम है। <laughs> लड़की वाली बात करते रहेंगे, बस उनकी है। वैसे बूढ़ों का पुरुषार्थ क्या है? धर्म, बुढ़ापे में अच्छा ही करना चाहते हैं, चलो अभी बकवास कर लिया, सब अच्छा कर लेते हैं, नहीं? स्टूडेंट्स का पुरुषार्थ क्या है? अर्थ बेसिकली, है नहीं? सक्सेस बनाना है, कैरियर बनानी है, पैसे कमाने हैं। तो, तो मोटा मोटा आप देख के भी बता सकते हो कि इसका पुरुषार्थ क्या है। समझ गए? सो, इसीलिए अलग अलग पर्यायवाची हैं पुरुषार्थ के पर्यायवाची। पुरुषायन, पुरुषाकर, अलग अलग पर्यायवाची। ओके, सो हमारे शास्त्रों में वैसे तो मैंने बताया पुरुषार्थ, purushartha chatushtaya, चार पुरुषार्थ है, यानी धर्म arth kaam मोक्ष। मगर आ, वेदों में तीन पुरुषार्थ दिए हैं। जनरली समाज में तीन चलते हैं, उसको बोलते हैं त्रिवर्ग। त्रिवर्ग, धर्म arth और काम। 99% लोग, 99.99% लोग त्रिवर्ग में घूमते हैं, धर्म arth और काम। मोक्ष का कुछ आइडिया नहीं होता। मोक्ष ऐड कहाँ होता है? उपनिषदों में ऐड होता है, बहुत प्रोमिनेंटली। हाँ भी चौथा भी है मोक्ष। जब व्यक्ति आध्यात्मिक जीवन शुरू करता है तो मोक्ष का कॉन्सेप्ट आ जाता है। जनरल समाज धर्म arth काम में ही चलता है, है नहीं, त्रिवर्ग में। ओके, सो ये है चीज, ये चार चीजें हैं क्या? धर्म arth काम मोक्ष, चीजें क्या है ये? हमने चार गोल्स बताए हैं। सो क्या है चीजें? <coughs> आ, धर्म की चर्चा की गई है आ, स्मृति ग्रंथों में। स्मृति ग्रंथ या धर्मशास्त्र एक ही बात है। तो हमारे पास कितने धर्मशास्त्र हैं? हमारे पास अभी प्रेजेंट सोसाइटी में 32 धर्मशास्त्र हैं, 32 धर्मशास्त्र हमारे पास हैं, बाकी खो चुके हैं। उन 32 धर्मशास्त्रों में सबसे इंपॉर्टेंट है manusamhita, याज्ञवल्क्य स्मृति, गौतम स्मृति, आपस्तंभ स्मृति, ये सारे थोड़े इंपॉर्टेंट स्मृतियां हैं। मनुस्मृति सबसे इंपॉर्टेंट है, याज्ञवल्क्य स्मृति, गौतम स्मृति, यही है। ओके, और भी हैं 32 स्मृतिज हैं, कुछ भी ऐड कर लो। सो, और धर्म का मतलब क्या है शब्द का? धर्म शब्द का मतलब क्या है? धर्म शब्द का मतलब होता है, धर्म मतलब होता है जब व्यक्ति अपना जीवन रितम के अनुसार बिताएगा तो उसको धर्म कहते हैं। हरे कृष्ण। उठ जाओ सब लोग, नींद आ रही है। सो रितम, जब रितम के अनुसार जीवन बताया जाता है उसको बोलते हैं धर्म। धर्म का मतलब ही होता है। रितम क्या होता है? रितम मैंने बताया था, रितम होता है, आ, रितम होता है अच्छाई, रितम अच्छाई होता है। अब ये जो शब्द रितम या अजीब से अच्छाई, अच्छाई अलग चीज होती है। तो, तो, तो कोई पूछेगा धर्म क्या है, हम बोलेंगे भाई सत्य, दया, तपस्या और शौचम, यही है ना भागवतम कहते हैं। चार स्तंभ है धर्म के। क्या है? सत्य, cleanliness, शौचम, दया और तपस्या। मगर एक्चुअली ये स्तंभ है, आप ये आंसर दे सकते हो धर्म है, मगर ज़रूरी नहीं है धर्म हो, क्योंकि क्योंकि गंदे लोग भी सत्य बोल सकते हैं और सत्य को इस्तेमाल कर सकते हैं दूसरों को शोषण करने के लिए। गंदे लोग भी तपस्या करते हैं, रावण ने की। गंदे लोग भी दया दिखाते हैं। आजकल के जैसे लोग जहाँ हाँ भाई जानवरों को नहीं मारना, इसको नहीं करना, प्लांट्स को नहीं मारना, नहीं मतलब ठीक है थोड़ा सा <laughs> है, मगर कंप्लीटली भोगी लोग हैं। सो इसलिए धर्म को इससे नहीं नापा जाता, धर्म को अच्छाई से नापा जाता है। एक बुरा व्यक्ति भी अच्छी चीज़ें कर सकता है, समझ रहे हो? बुरा व्यक्ति भी अच्छी चीज़ें कर सकता है, सत्य, धर्म, दया, तपस्या। मगर एक अच्छा व्यक्ति जब अच्छी चीज़ें करता है वो धर्म है, उसको धर्म कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए अगर आप झूठ बोल रहे हो, आपने एक झूठ बोला, दूसरा झूठ बोला, तीसरा बोला, आप झूठ बोलते ही रहते हो तो आपको क्या बोलेंगे? झूठा है। और सच बोलते रहोगे तो आपको क्या बोलेंगे? सत्यवादी है। तो आपके अंदर घुसा हुआ है वो सच बोलने की स्वभाव जो है, अच्छाई, रितम अच्छाई होती है। सो धर्म का मीनिंग होता है जो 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 रितम के अनुसार अपना जीवन जिए वो धर्म है, जो अच्छाई के अनुसार अपना जीवन जिए वो धर्म है। ओके, <coughs> अर्थ क्या है? अर्थ, अर्थ मतलब पैसा, नेम, फेम, सक्सेस। अर्थ कौन से शास्त्रों में? नीति शास्त्र, कौटिल्य अर्थशास्त्र, चाणक्य, विदुर नीति, शुक शुक्राचार्य नीति, ये सारे आ, ये सारे नीति शास्त्र हैं। अर्थ का मतलब क्या है? अर्थ का मतलब होता है जो चीज, अर्थ में सिर्फ पैसा नहीं होता, अर्थ का मतलब होता है जो चीज आपके जीवन को सस्टेन करे। सस्टेन कैसे कहेंगे? हैं?
चलाई।
धीरे धीरे कुछ नहीं। जो चीज आपके जीवन को हम्म, क्या कहते हैं,
जरूरतें पूरी
<coughs> मतलब मेंटेन की सेंस में आएगा। जो चीज़ आपके, जो चीज़ आपके जीवन आ, को चलाने के लिए ज़रूरी है, मतलब ये समझ लो जो भी है, जो चीज़ आपके जीवन का भरण पोषण करे, यही कह लो, उसको अर्थ कहते हैं।
चलाई।
या तो आपके जीवन को या समाज को, इंडिविजुअल को, समाज को, देश को, संसार को जो चीज़ चलाती है उसको अर्थ कहते हैं। तो क्या चीज़ चलाती है? पैसा बेसिकली, है नहीं? उसके बाद आपका सक्सेस, आपको लोग कुछ करना चाहते हैं समाज में, करके दिखाना चाहते हैं, तो लोग कुछ ना कुछ करते रहते हैं, है नहीं? और फिर कुछ इन्वेंट करते हैं, कुछ करते हैं, समाज चलता है। और पूजा और, और नेम और फेम, तो ये लोगों के अंदर इच्छा होती है मैं भी फेमस हूँ, मैं भी कुछ करके दिखाऊँ, यही है ना, और पैसे कमाऊँ। तो ये इसको कहते हैं अर्थ। अर्थ, ओके। तीसरी चीज़ है काम। काम मतलब होता है इच्छाएं। का, काम, काम का मतलब इच्छाएं, मतलब अब आप कहोगे भाई अभी पैसे कमाना भी तो एक इच्छा ही है, सक्सेस पाना भी तो इच्छा है। उन इच्छाओं की बात नहीं कर रहे। काम मतलब होता है भोग करने की इच्छा, सेंस ग्रेटिफिकेशन, खाना, देखना अच्छी चीज़, सोना, सूंघना, छूना अच्छी चीज़, सेक्स, ये सारा काम है। इसको काम कहते हैं, बॉडीली प्लेजर्स, शारीरिक सुख, इसको काम कहते हैं। ये भी इच्छाएं हैं मगर ये शारीरिक इच्छाएं हैं, इसको काम कहते हैं। क्लियर हो गया। सामाजिक इच्छाएं उसको अर्थ कह देंगे, जो समाज चलाने के लिए और जीवन चलाने के लिए ज़रूरी है। इच्छाएं तो है ही ना, ये काम है। तो काम की, तो काम की नॉलेज कहाँ है, शारीरिक एंजॉयमेंट की नॉलेज कहाँ है? काम सूत्र है, रति रहस्य है, जय मंगल है, ये सारी बुक्स हैं। ये आपको याद करने की ज़रूरत नहीं, भूल ही जाओ ज़्यादा अच्छा है। <laughs> लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, पता लगा ढूंढ के पढ़ लो। <laughs> पहले ही आप एक्सपर्ट हो इसमें, इसमें एक्सपर्टाइज की ज़रूरत नहीं है। और चौथा है मोक्ष। मोक्ष का मतलब होता है जन्म मृत्यु से छुटकारा। सो, इस, इसका टॉपिक उपनिषदों में। मोक्ष का मतलब है सारी इच्छाओं से छुटकारा, काम की इच्छा, अर्थ की इच्छा, इवन धर्म की इच्छा से छुटकारा, वो मोक्ष है। समझ गए? ये उपनिषदों में दिया है। क्लियर हो गया सबको? क्लियर है? क्लियर है या नहीं? अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, क्योंकि आपने देखा कि, कि एक्चुअली क्या है कि ये धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये दोनों सबके अब एंटी चल रहे हैं। मोक्ष मतलब सारी इच्छाओं से छुटकारा, अर्थ काम क्या है? इच्छाएं पूरी करना, शारीरिक और सामाजिक इच्छाएं, और धर्म क्या है? अच्छाई करना। तो अब ये सारी चीज़ें एक दूसरे से कन्फ्लिक्ट करती है, नहीं? आप बोलो भी तो मोक्ष जीवन का लक्ष्य है, तो फिर आपको अर्थ और काम की इच्छा छोड़नी पड़ेगी, सारी इच्छाओं से छुटकारा ही चाहिए। सो इसलिए ये चारों पुरुषार्थ साथ में चलना मुश्किल है। ऑल्दो शास्त्र कह रहे हैं कि जीवन में चारों पुरुषार्थ होने चाहिए, एक मनुष्य के जीवन में चारों चीज़ें होती हैं तो कंप्लीट है, मगर करें कैसे?
तो इसीलिए तो इसलिए हमारे शास्त्रों ने इसका सॉल्यूशन दिया। भाई आपको शारीरिक इच्छाएं भी तो पूरी करनी पड़ेंगी, सामाजिक इच्छाएं भी तो पूरी करनी पड़ेंगी, समाज में रह रहे हो, अच्छाई भी करनी पड़ेगी, मगर मोक्ष से सारी इच्छाओं से छुटकारा, तो फिर अब क्या करें, मतलब समाज बंद कर दें? तो इसलिए चारों के बीच में टेंशन है। तो इसलिए कुछ विद्वानों ने, हमारे शास्त्रों ने इसका सॉल्यूशन दिया है। और सॉल्यूशन क्या दिया है? सॉल्यूशन दिया है, ठीक है, तो आपसंबद्ध स्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति और धर्म शास्त्रों में सॉल्यूशन क्या दिया है? उन्होंने बोला ठीक है, धर्म arth kaam मोक्ष हर मनुष्य को चाहिए, है नहीं, जीने के लिए तो चाहिए ना, मगर धर्म arth और काम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि भैया आपको पैसे कमाने हैं तो धर्म के अनुसार कमाओ, तब ठीक है। इच्छाएं पूरी करनी है तो धर्म के अनुसार इच्छा पूरी करो। तो गीता में कहा है धर्म अविरुद्धो कामो अस्मि, मैं काम वास्ता हूं जो धर्म के अनुसार है। गीता में कृष्ण ही कह रहे हैं, गीता में सॉल्यूशन है। और अपना अपनी अप, पैसे कमाओ धर्म के अनुसार, इच्छाएं पूरी करो धर्म के अनुसार, और फिर अपने जीवन में इस तरह से धार्मिक जीवन जियो कि मोक्ष की प्राप्ति हो। क्लियर हो गया, सॉल्यूशन निकाल दिया उन्होंने, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ गए, क्लियर हो गया ना। मगर ये सॉल्यूशन क्लियर हो गया, सॉल्यूशन क्या है? तो सॉल्यूशन उन्होंने कहा कि हाँ भाई arth kaam, आपको सारी इच्छाएं छोड़नी है और फिर मोक्ष प्राप्त करना है, मगर इच्छाएं भी पूरी करनी है, तो ठीक है, अगर आप अगर आप ऐसी इच्छाएं पूरी करते रहो, ऐसे ही पैसे कमाते रहो, तो तो आप अधार्मिक बन जाओगे, मोक्ष कभी नहीं मिलेगा, पापों में फंस जाओगे। इसलिए उन्होंने कहा भाई धर्म के अनुसार पैसे कमाओ और इच्छाएं पूरी करो, और जब धर्म के अनुसार पैसे कमाओगे, इच्छाएं पूरी करोगे, तो फिर धीरे धीरे आपको मोक्ष समझ आएगा और मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। क्लियर हो गया। तो चारों चीज़ें आ गई मनुष्य के जीवन में, वो जी भी सकता है, चल भी सकता है आगे, ठीक है। मगर यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, कौन बताएगा? एक प्रॉब्लम खड़ी हो गई यहाँ पर। क्या खड़ी हो गई?
इसमें भगवान की प्रसन्नता
वो अलग है, वो बाद में पॉइंट है। यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है?
धर्म भी छोड़ दो।
यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि कि manusamhita 12 चैप्टर 88 वर्स, ये ज़रूर याद कर लेना, 12.88, 12.88 में मनु लिख रहे हैं, ये बहुत प्रभुपाद बार बार कोट करते हैं लाइन ये।
प्रवृत्ति कैसे? निवृत्ति तू महाफलम। क्या है प्रवृत्ति? तो मनु लिख रहे हैं कि कि हकी समाज में दो चीज़ें हैं, प्रवृत्ति और निवृत्ति। प्रवृत्ति निवृत्ति। प्रवृत्ति का भगवान को मोक्ष दो तरीके से प्राप्त कर सकते हो, निवृत्ति और प्रवृत्ति, मनु कह रहे हैं। प्रवृत्ति मतलब कि धर्म के अनुसार आप अर्थ करो, काम इच्छाएं पूरी करो और मोक्ष मिल जाएगा, ये प्रवृत्ति का रास्ता है। एक निवृत्ति का रास्ता है कि सारा पैसे कमाना, सारी इच्छाएं, सारा धर्म छोड़ दो, सीधा मोक्ष के रास्ते पे निकल जाओ, वो निवृत्ति का रास्ता है। त्यागी बन गए अभी, छोड़ दिया सब कुछ। तो मनु कह रहे हैं निवृत्ति तू महाफलम, निवृत्ति बहुत फास्ट है, प्रवृत्ति स्लो रास्ता है। सो शास्त्रों में तो ये लिखा है, तो क्या करें फिर? मनु ने कह दिया कि भाई हाँ ठीक है, आप धर्म के अनुसार पैसे कमा रहे हो और इच्छाएं पूरी कर रहे हो, मोक्ष मिल जाएगा, मगर स्लो है वो। फास्ट रास्ता है, झटके से छोड़ दो, संन्यास ले लो। दैट्स व्हाट एक अंडरस्टैंडिंग उस स्टेटमेंट की है। मगर यहाँ पे अब एक क्वेश्चन आता है कि आ, तो क्या करें? शास्त्रों कह रहे हैं निवृत्ति हाईएस्ट है, मगर हर आदमी तो झटके से नहीं छोड़ सकता, है नहीं? हर आदमी तो नहीं छोड़ सकता झटके से, कैसे छोड़ देगा? ये तो चलो एक दो परसेंट के लिए होगा, पूरे समाज के लिए तो सॉल्यूशन है ही नहीं है। तो क्या, तो क्या सारे लोग स्लो रास्ते से चलेंगे? फिर पहुंचेंगे कब?
बिगड़ने
जीवन ही इतना छोटा है, है नहीं? मंदा सुमंदा मत हो, अल्पायु है, कैसे भगवान की मोक्ष मिलेगा कैसे? तो इसीलिए, इसीलिए भगवत गीता पिक्चर में आती है। और भगवान कृष्ण ने कहा हाँ ठीक है, प्रॉब्लम है, इसका सॉल्यूशन बताता हूँ। सॉल्यूशन है कि आप चाहे धर्म करो पालन, चाहे धर्म से पैसे अर्थ करो, पैसे कमाओ, या अर्थ या धर्म के अनुसार काम, इच्छाएं पूरी करो, जो भी कर रहे हो निरासक्त हो के करो। ये भगवद गीता का कॉन्सेप्ट आ गया। नैष्कर्म्यम कर्म उच्यते, नैष्कर्म्य, ये कॉन्सेप्ट आ गया, बिना आसक्ति के करो। मगर क्वेश्चन उठता है कि बिना आसक्ति के कैसे कर लेंगे ये सब? आसक्ति, थोड़ी आसक्ति तो होगी ना। तब गीता ने कहा ओके, बिना आसक्ति के मतलब भगवान की खुशी के लिए करो। कृष्ण कह रहे हैं मेरे आनंद के लिए करो। वहां पे रोल आता है भक्ति का।
तो भक्ति पिक्चर में आ गई अब, समझ गए? सो भगवान के आनंद के लिए अगर आप धर्म पालन करो, धर्म के अनुसार पैसे कमाओ भगवान के आनंद के लिए, धर्म के अनुसार इच्छाएं पूरी करो भगवान के आनंद के लिए, तो उससे निरासक्त हो जाओगे और उससे फिर आपका जो ये रास्ता है जिसको प्रवृत्ति का रास्ता कहते हैं, वो प्रवृत्ति नहीं रहा, वो क्या बन गया? निवृत्ति बन गया। आपने बिना छोड़े भी सब कुछ छोड़ दिया, बस ये सॉल्यूशन आ गया। तो अब इस सॉल्यूशन से 99% लोग भी आ गए, 99% लोग भी इंक्लूड हो गए, है नहीं? क्योंकि हमने कहा था निवृत्ति में तो एक ही परसेंट जाएगा, प्रवृत्ति में बाकी 99% चलेंगे, वो तो स्लो रास्ता है। भगवान ने कहा चलो कोई नहीं, मैं स्लो को भी फास्ट बना देता हूँ, मैं प्रवृत्ति को भी निवृत्ति में बदल दूंगा, मगर कुछ चीज़ छोड़ने की जरूरत नहीं है। ये कॉन्सेप्ट भगवद्गीता का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, निरासक्ति का। यही बार बार रिपीट हो रहा है, नहीं? निरासक्त होके काम करो, निरासक्त होके, निस्वार्थ होके। कैसे निस्वार्थ निरासक्त होंगे? पूरी तरह भक्ति से, और कोई तरीका ही नहीं, तब मोक्ष मिल जाएगा। क्लियर हो गया? सिंपल है, क्या है? सो सिंपल रास्ता है। इसलिए रामानुचार्य, मध्वाचार्य सब यही सॉल्यूशन दे रहे हैं भक्ति का। भक्ति से आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हो, सबके लिए ओपन हो गया है ना, सभी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ईजी है, सभी प्रैक्टिस कर सकते हैं और बहुत जल्दी से मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। purushartha chatushtaya हो गया ना, जीवन भी जी लेंगे, मोक्ष भी मिल जाएगा, इस अल्पायु में काम खत्म हो गया। आ, <coughs> ओके, सो um, इसीलिए jivagoswami लिख रहे हैं <coughs> यहाँ पर, आ, ये अनुच्छेद फर्स्ट, वही अनुच्छेद फर्स्ट, वही मैं कह रहा था जो मैंने बताया था ना, जो पहली लाइन बताई थी, आ, पुरुष प्रयोजनम तावत सुख प्राप्ति दुख निवृत्ति, ये बताया था ना, जीवन का लक्ष्य क्या है? सुख प्राप्ति दुख की निवृत्ति करना। तो कैसे होगा वो? उसके अगला लाइन है श्री भगवत प्रीतौ तु, भगवान की प्रीति से सुखत्वम दुख दुख निवर्तकत्वम, सुख मिल जाएगा और दुख पूरी तरह नष्ट हो जाएगा। तो अब क्लियर हो गया। अभी भगवान को संतुष्ट करने से कैसे मोक्ष का मतलब ही होता है सुख की प्राप्ति और दुख की हमेशा के लिए निवृत्ति, यही मोक्ष है। ये आपको मिल जाएगा भगवान, अगर भगवान को संतुष्ट करोगे, भक्ति करोगे। क्लियर हो गया है नहीं? समझ गए? क्लियर है सबको? क्लियर हो गया लॉजिक कैसे चल रहा है? अब मगर चैतन्य महाप्रभु सीन में आ गए। चैतन्य महाप्रभु का इसमें भी प्रॉब्लम है। आप कह रहे हो भक्ति करने से मोक्ष मिल जाएगा सबको, ठीक है, हम मानते हैं, सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है, हम गलत नहीं कह रहे, बिल्कुल आपने ठीक कहा, मगर मगर हमें अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि भक्ति करने से मोक्ष मिलेगा, भगवान को संतुष्ट करने के बदले आप क्या चाहते हो, जन्म मृत्यु से मुक्ति, ये ठीक नहीं है, तो बिजनेस है, है नहीं। इसीलिए महाप्रभु ने कहा कि हम चतुर पुरुषार्थ की जगह पंचम पुरुषार्थ लेके आएंगे, पांचवा goal लक्ष्य जीवन का, पंचम पुरुषार्थ, उसका नाम क्या है?
krishna
prem. prem लाएंगे हम। आप भगवान को संतुष्ट करो, निरासक्त हो के धर्म पालन करो, अर्थ करो, काम करो, क्या प्राप्त करने के लिए? मोक्ष के लिए नहीं, prem प्राप्त करने के लिए। और मोक्ष अपने आप मिल जाएगा। बस महाप्रभु ने इस तरह एडजस्टमेंट कर दी, prem के लिए करो, मोक्ष अपने आप मिल जाएगा। तो महाप्रभु ने कहा रामानुचार्य श्री संप्रदाय मध्वा संप्रदाय से, हाँ आपकी बात भी हो गई, मोक्ष तो मिल ही गया भक्ति करने से, मगर हम भक्ति मोक्ष के लिए नहीं कर रहे, हम prem के लिए कर रहे हैं, हम भक्ति भक्ति के लिए कर रहे हैं, prem प्राप्त करने के लिए, और मोक्ष अपने आप मिल जाएगा। अब ठीक है, तो उन्होंने कहा हाँ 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 अब ठीक लग रहा है। तो इसलिए जब जब भक्ति मोक्ष के लिए की, किया जाता है तो, तो उस चीज़ को सारे आचार्य बोलते हैं साधारण रीति। वो एक, वो एक, वो एक, वो एक साधारण रास्ता है। हाँ, जो भगवदगीता में सब में दिया है, हाँ भी ठीक है, ऐसे कर लो, भक्ति करो और मोक्ष मिलेगा, ठीक है। मगर एक है विशेष रीति, भक्ति prem के लिए करो, मोक्ष अपने आप मिल जाएगा। तो उससे भक्ति एक बिजनेस नहीं बनेगा, तब ठीक हो गया है ना, समझ गया ना, क्लियर है बस। तो ये, ये पंचम पुरुषार्थ के बारे में है। और यही चीज श्रीमद् भागवतम के फर्स्ट कैंटो के सेकंड चैप्टर नाइन्थ वर्स में दी है। एक श्लोक में शुकदेव गोस्वामी ने निर्णय दे दिया। क्या श्लोक है? फेमस है, आपको पता होगा, 1.2.9, धर्मस्य अपवर्गस्य न अर्थ अर्थयोपकल्पते, आ, आ, न अर्थे अर्थयोपकल्पते, आ, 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 क्या है, कैसे, हाँ हाँ हाँ,
धर्मस्य कामो लाभाय।
क्या है, क्या है, आ, न अर्थे अर्थे कल्प, कल्पते, उसके, उसके बाद के धर्म से ही
धर्मैकान्तस्य कामो
कामो नहीं है, गलत कह रहे हो। न अर्थे अर्थे और कल्पते, उसके बाद क्या है, हाँ ये है, हाँ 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 हाँ, हाँ, तो न अर्थे अर्थे और कल्पते न अर्थस्य धर्मैकांतस्य कामो लाभाया ही स्मृतः।
नार्थस्य कामो
शुकदेव गोस्वामी कह रहे हैं कि भाई देखो, धर्म किसके लिए? मोक्ष के लिए।
अर्थ अर्थ <coughs> धर्म इसलिए नहीं है कि आप धर्म पालन करो अर्थ कमाओ, गलत है वो, वो तो ढोंगी लोग करते हैं, धार-, धार्मिक बनते हो पैसे के लिए, और ना ही पैसे काम वासना पूरी करने के लिए। क्लियर हो गया? सो, एक लाइन में, एक श्लोक में उन्होंने बोल दिया, हाँ धर्म किस लिए? मोक्ष के लिए, अर्थ और काम के लिए नहीं है। अर्थ और काम, पैसे कमाओ, इच्छा पूरी करो कि आप धार्मिक बनो, धर्म आपके जीवन में धर्म बढ़े, या धर्म के अनुसार पैसे और इच्छाएं पूरी करो तब मोक्ष मिलेगा। तो वो सारी डिस्कशन हम कर चुके हैं। ये श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है, श्रील प्रभुपाद ने बहुत बड़ा पर्पट लिखा है इसमें। पैसे इच्छाएं पूरी करने के लिए नहीं होना चाहिए, और, और इच्छाएं किस लिए पूरी करें? तो, तो धर्म को अर्थ के लिए नहीं, अर्थ को काम के लिए नहीं। वैसे तो धर्म अर्थ काम मोक्ष है ना, लोग यही कहते हैं, सीक्वेंस ही बनाते हैं, धर्म अर्थ के लिए, अर्थ काम के लिए, और इच्छाएं पूरी करो उससे मोक्ष <laughs> मिलेगा। मतलब ये वो ओशो की फिलोसफी, काम से मोक्ष, बड़े नॉनसेंस है पूरा सब कुछ। सो भागवतम ने अपना कंक्लूजन दिया है। Okay, so that's how it goes. तो अर्थ काम का रोल क्या है? धर्म के अनुसार पैसे कमाओ, इच्छाएं पूरी करो, और जो पैसे आ रहे हैं, जो इच्छाएं पूरी हो रही हैं, उसको धर्म बढ़ाने में ही लगा दो और फिर मोक्ष प्राप्त कर लो, बस। ओके, हरे कृष्ण, श्रील प्रभुपाद की जय।